हेलो दोस्तों, नमस्ते। Study with mk classes पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत राजस्थान सहित पूरे देश में ईसीसी और NTT की भर्तियाँ होने वाली है। अब उन भर्तियों के लिए आवेदन के लिए वही विद्यार्थी पात्र होगा जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है। तो अब दोस्तों अभी डिप्लोमा की अंतिम तिथि नजदीक है, दो बार एक्सटेंड हो गई है, आपको आखिरी मौका मिला है। आप डिप्लोमा कोर्स में आवेदन करके अपना डिप्लोमा कंप्लीट कर सकते हो और आप आने वाले समय में इन भर्तियों में फॉर्म भर के जो है आप इसकी तैयारी कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि कहां से डिप्लोमा हो रहा है, कितने जो है दिनों का ये कोर्स आपका रहने वाला है डिप्लोमा कोर्स, कब इसका एग्जाम लगेगा, क्या इसको आप घर बैठे कर सकते हो, क्या इसको आप बीएसटीसी, बीएड या अन्य किसी डिग्री के साथ में इसको कर सकते हो, इसके अलावा इसमें एज लिमिट क्या रहने वाली है, क्या इसकी पूरी प्रोसेस रहने वाली है, यानी आवेदन से लेकर एग्जाम तक आपको बताने वाला हूँ, कहाँ कहाँ इसका सेंटर आता है एग्जाम का, स्टडी सेंटर क्या होता है, कई विद्यार्थियों के मन में डाउट चल रहे हैं और क्या क्या इसका सिलेबस रहने वाला है, पास होने के लिए क्या क्राइटेरिया रहता है, सारी चीजें आपको इस वीडियो के अंदर क्लियर होने वाली। सबसे पहले दोस्तों आप इस वीडियो को जो है लाइक कीजिएगा और जो विद्यार्थी नए हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाले समय में सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो सके। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, ये हमारा telegram चैनल है Study with mk, इसे जाकर जरूर आप ज्वाइन कर लेना। telegram में सर्च करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, यहाँ पर आपको हर प्रकार की अपडेट यहाँ पर मिल जाएगी। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो जो अभी फिलहाल यहाँ पर जो डेट चल रही है वो इग्नू यूनिवर्सिटी की चल रही है, जो आपका डिप्लोमा हो रहा है ईसीसी का। मैं आपको NTT के बारे में भी बताऊंगा और आप आसानी से अगर आप डिप्लोमा करना चाहते हो तो उसके लिए मैं आपको अभी यहाँ पर नंबर बताने वाला हूं, जिसके माध्यम से आप मदद लेके ये डिप्लोमा कोर्स आसानी से आप कर सकते हो, ताकि आपको वहां पर स्टडी मटेरियल वगैरह आपको जो है और कई प्रकार की हेल्प वहां पर आपको मिल सकती है। आप वहां से डायरेक्ट अपना फॉर्म भी भरवा सकते हो, क्योंकि कई विद्यार्थी जो है ये गलती कर रहे हैं, फॉर्म भरवा रहे हैं लेकिन उसमें कई तरीके की मिस्टेक उनके हो गई है। कई विद्यार्थी जो है वहां पर अपना मीडियम, किसी ने हिंदी की जगह इंग्लिश कर दिया है, किसी ने माता पिता के नाम में करेक्शन, या किसी ने जो स्टडी सेंटर अलग चुन लिया है। तो ये सारी चीजें अगर आप हमारे द्वारा फॉर्म फिल करवाओगे तो कोई आपको मिस्टेक नहीं रहेगी। इसके अलावा अगर आप अपने द्वारा खुद भी आप भरवाना चाह रहे हो तो भरवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर यहाँ पर जो मैं आपको नंबर बताऊंगा उस पर जाके आप पूरी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हो, आप वहां से जो है पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकते हो आसानी से घर बैठे, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखोगे दोस्तों, ये जो है इग्नू यूनिवर्सिटी से अभी चल रहा है ओडीएल। ओडीएल का मतलब होता है ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग, यानी आप सबसे पहली बात है इसको घर बैठे आप कर सकते हो, आपको कहीं पर भी भाग दौड़ करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। अब इसके जो आवेदन है वो यहाँ पर लास्ट डेट है चौदह अगस्त। पहले इसके आवेदन दोस्तों आपको पता है इकतीस तक, इकतीस जुलाई तक थे, अब यहाँ पर डेट एक्सटेंड कर दी गई है और चौदह अगस्त है। इसके बाद मुश्किल है, डेट नहीं बढ़ेगी, ठीक है ना, ये चीज आपको ध्यान रखना है। अब इसमें होता है डीईसी कोर्स, क्या होता है डीईसीई, यानी diploma in early child care educator के नाम से होता है। बाकी इसका नाम ईसीसी भी है, वो एक ही बात है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है इसके अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, ये जो है इसके अंदर आपके जो है एग्जाम लगते हैं, तीन तो आपके एग्जाम होते हैं, ठीक है ना, और एक होता है आपका प्रोजेक्ट, ठीक है। इसके अलावा आपके होते हैं इन तीन जो एग्जाम है, तीन सब्जेक्ट है, इनके तीन असाइनमेंट। ये पूरी प्रक्रिया इसके अंदर होती है। और दोस्तों इसको समझना बहुत जरूरी है। कई स्टूडेंट क्या करते हैं, फॉर्म भर दिया, अब उनको यही पता नहीं है कि आगे एग्जाम का फॉर्म भी फिल होगा, आपके असाइनमेंट भी जमा होंगे, आपको प्रोजेक्ट भी करना होगा, आपको स्कूल के अंदर जाके ट्रेनिंग भी देनी होगी, वहां पर वीडियो फोटो भी आपको लेना पड़ेगा, वो फिर आपको जो अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करके आपको दिल्ली जो इग्नू का हेड ऑफिस है वहां पर भी आपको भेजना पड़ेगा, आपको इसमें पढ़ना भी पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों अगर पढ़ोगे नहीं तो इसमें आप फेल भी हो सकते हो, ठीक है ना। तो इसीलिए आपको इसके लिए अच्छी तैयारी करनी पड़ेगी ताकि आप अच्छे से डिप्लोमा कर सकते हो। तो मैं अभी आपको नंबर प्रोवाइड करवाने वाला हूं, उससे पहले आपको समझा देता हूं। इसमें जो है आपको फॉर्म फिल करना है, उसके बाद में कुछ दिनों बाद में आपको असाइनमेंट तैयार करना है, असाइनमेंट बहुत अच्छे तरीके से बनाना है, फिर वो असाइनमेंट आपके स्टडी सेंटर में जमा होंगे। अब आप कहोगे सर स्टडी सेंटर जब आप फॉर्म भरते हो तो उसमें स्टडी सेंटर का ऑप्शन आता है। अपने राजस्थान के अंदर दो रीजन है, एक है जयपुर और एक है दोस्तों जोधपुर, ठीक है ना। दोनों के अंदर अलग अलग कॉलेजेस है, ठीक है ना। जयपुर रीजन के अंदर अलग कॉलेज है, जोधपुर के अंदर अलग अलग है। तो वो होता है स्टडी सेंटर। एग्जाम के लिए आप अपने गृह जिले में एग्जाम दे सकते हो। 99% संभावना ये रहती है कि आपका गृह जिले के अंदर सेंटर आता है। वो कब आता है? जब एग्जाम फॉर्म फिल होगा अलग से। ये चीज ध्यान रखना, एग्जाम फॉर्म फिल अलग से होगा, उसमें आपसे पूछा जाएगा आपको एग्जाम कहां पर आप सेंटर लेना चाहते हो, तो आप अपने जिले का अगर ऑप्शन है तो उसमें आप फिल कर सकते हो। ये स्टडी सेंटर होता है और कई कई विद्यार्थियों का हो सकता है स्टडी सेंटर पर भी एग्जाम हो जाए, ठीक है ना। तो ये आपका सवाल क्लियर हो गया, अब इसमें आपको कोई समस्या नहीं रहनी चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों इसमें क्या होता है, आपको तीन ही एग्जाम देना है और ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा, ठीक है ना। क्या होगा? ऑफलाइन, ऑनलाइन एग्जाम नहीं होगा इसमें, आपको सेंटर पे जाना होगा, admit card जारी होगा, उसमें आपको एग्जाम देना है। जून 2025 यानी जून का सेकंड वीक है, उसमें आपका एग्जाम लगेगा। तीन एग्जाम होंगे, डीसी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, एक होगा प्रोजेक्ट। चारों के आपके नंबर जो है काउंट होंगे और आपके प्रोजेक्ट के भी नंबर काउंट होंगे, असाइनमेंट के भी नंबर काउंट होंगे। फिर आपका जो है यहाँ पर पूरा स्कोर शीट बनेगा। अब आपको क्या करना है, जैसे फॉर्म फिल कर दिया, उसके बाद में दोस्तों असाइनमेंट बनाना है, फिर आपको जो है प्रोजेक्ट, ये सब असाइनमेंट आपको स्टडी सेंटर पर ही जमा करवाएंगे, ठीक है ना। आप चाहे तो बाई पोस्ट भेज सकते हो या किसी अदर पर्सन को आप स्टडी सेंटर पे जाके ये जो है जमा करवा के वहां से आपको जो है जो रसीद वहां पर दी जाती है कि जमा हो गए, वो आपको लेकर आ जाना है, ठीक है। और ये बनाना अच्छे तरीके से बनाना पड़ेगा और इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा। विद्यार्थियों में फिर बता रहा हूं, अगर आप पढ़ोगे तभी पास हो पाओगे, अच्छे नंबर तभी आएंगे आपके, ठीक है ना। और वही आपके आगे एग्जाम में काम आएंगे जब भर्तियां निकलेगी, ठीक है ना। आपको पता है राजस्थान में 2018 में भर्ती आई थी, तो NTT की भर्ती भी आएगी राजस्थान के अंदर, ऐसी बात नहीं है दोस्तों। हो सकता है थोड़ी डिले आए, लेकिन अगर आपके पास में डिप्लोमा कोर्स है तो आपको फिर बाद में घबराहट नहीं होगी। तो इसीलिए अभी थोड़ा बहुत खर्चा लग रहा है, आप तो कर लो, क्या दिक्कत आ रही है, ठीक है। इसलिए दोस्तों बाकी जो डीसी ये इग्नू से हो रहा है, इसमें आप अदर स्टेट में भी फॉर्म भर सकते हो, है ना। जैसे आप केवीएस के अंदर जो है संविदा बेस पे लग सकते हो या government वैकेंसी आती है उसमें लग सकते हो, और भी कई जगह ये काम आता है आपका, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, जैसे यहाँ पर दोस्तों आपने फॉर्म फिल कर दिया, उसके बाद असाइनमेंट बनाना है, प्रोजेक्ट बनाना है। प्रोजेक्ट से पहले आपकी स्कूल के अंदर ट्रेनिंग होगी। ट्रेनिंग में दोस्तों आपको लगभग 35 दिन, यानी 35 आपको जो एक्टिविटीज करनी पड़ेगी अलग अलग बच्चों को कैसे पढ़ा रहे हैं, कैसे उनको खिला रहे हैं, प्रकृति के बारे में कोई चीजें आपको बतानी होंगी, ये सारी चीजें आपको जो है उस प्रोजेक्ट के अंदर आपको देनी पड़ेगी। वहाँ पर आपको एक गाइड हायर करना पड़ेगा। गाइड का मतलब होता है जिन्होंने टीचर की डिग्री प्राप्त कर रखी है, बीएड वगैरह, उसकी देखरेख में वो प्रोजेक्ट तैयार होता है। वो कहता है कि भाई हाँ अच्छे तरीके से बनाए, वो भी आपको नंबर देगा। फिर आपके मोहर लगेगी जिस स्कूल में आपने ये ट्रेनिंग ली है उसकी। उसके बाद आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा, फिर उसको आपको दिल्ली भेजना पड़ेगा जो इग्नू का हेड ऑफिस है उसके अंदर। ये चीजें ध्यान रख लेना। आपका एग्जाम फॉर्म फिर भरा जाएगा, अलग से फॉर्म भरा जाएगा। ये आपका एडमिशन फॉर्म है, एग्जाम फॉर्म अलग होता है, उसकी फीस अलग लगती है, ये चीजें भी ध्यान रखना। तो ये सारी चीजें होती है इसके अंदर। आपको छोटी छोटी गलतियाँ यहाँ पर जो है नहीं करना है, क्योंकि अगर आप गलती करोगे तो आपका शुरू से वापस जो है डिप्लोमा आपका जो है यहाँ पर करना पड़ेगा, आप फेल हो जाओगे इसके अंदर। इस चीज का ध्यान रखना है। तो अब क्या करना है, चौदह अगस्त लास्ट डेट है। अगर आप ये डिप्लोमा यहाँ पर मैं नंबर प्रोवाइड करा रहा हूँ वहाँ से आप कर रहे हो तो आपको हर प्रकार की मदद की जाएगी, आपको बताया जाएगा कब असाइनमेंट जमा होंगे, आपको सोल्ड असाइनमेंट आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएँगे। इसके अलावा दोस्तों आपको जो है स्टडी मटेरियल अच्छे से आपको उपलब्ध करवाया जाएगा, आपकी कुछ क्लासें भी आपको दी जाएगी पढ़ने के लिए, आपको बाकायदा बताया जाएगा, आपका फॉर्म भी वहाँ से फिल हो जाएगा। लेकिन आपको पता है इन सब चीजों का सर्विस चार्ज आपको होता है, आप सभी जानते हो। लगभग अगर आप यहाँ से करोगे तो भी आपका खर्चा आएगा, लेकिन थोड़ा खर्चा वहाँ पर ज्यादा रहेगा। आपको पता है ज्यादा आप मान सकते हो कि आपको कोई कठिनाई नहीं आएगी, ठीक है ना, नहीं तो आप भागते फिरोगे। अगर आप में ये क्षमता है कि भाई मैं सब कुछ कर लूँगा, मुझे किसी चीज को किसी को पूछने की आवश्यकता नहीं है, मैं खुद कर सकता हूँ हर चीज, तो भाई आप कर सकते हो। बाकी किसी भाई बहन को अगर समस्या हो रही है, वो यहाँ पर हमारे थ्रू करना चाहता है, कोई job कर रहा है, है ना, कोई गृहिणी है या ए, कोई टाइम नहीं दे पा रही है इन चीजों को, तो हम उसको शॉर्ट नोट्स वगैरह भी उपलब्ध करवाएँगे ताकि अच्छे से पढ़ाई कर सके। तो यहाँ पर ये नंबर है, आप नोट कर लीजिएगा, चौरानवे छह सौ अट्ठासी चार सौ छत्तीस। मैं फिर बोल रहा हूँ, चौरानवे छह सौ अट्ठासी चार सौ छत्तीस। इस पे आपको जाके क्या करना है, व्हाट्सअप करना है, ठीक है ना। और यहाँ पर आप चौदह तारीख पहले पहले व्हाट्सअप कर दीजिएगा, ताकि आपका आवेदन भी यहाँ से हम आपको जो है आवेदन फिल करके आपको प्रिंट आउट उसका दे देंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप आगे चीजें बता दी जाएगी, कब असाइनमेंट होगा, कैसे जमा करवाना है और आपका प्रोजेक्ट वगैरह सारी चीजें आपको जो है यहाँ पर उसमें हेल्प आपको अच्छे से मिल जाएगी। और सबसे बड़ी बात है, आपको पढ़ने के लिए स्टडी मटेरियल भी उपलब्ध करवा दिया जाएगा अच्छे से, ताकि आप अच्छे से पढ़ के आप जो है अपना एग्जाम पास कर सको, ठीक है ना। अब आप इधर भी करोगे तो भी आपका खर्चा आएगा और थोड़ा बहुत खर्चा आपको पता है दोस्तों, आपको पढ़ाएँगे, आपको नोट्स उपलब्ध करवाएँगे, है ना, आपका फॉर्म भी फिल करेंगे, तो सारी चीजें जो है आप यहाँ पर जो है इंक्वायरी कर सकते हो और यहाँ से आप जो है सीधा एडमिशन ले सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और खुद आप लेना चाहते हो तो इग्नू की वेबसाइट पे जाके भी आप जो है फॉर्म फिल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। बाकी कई स्टूडेंट कह रहे हैं सर मैं गृहिणी हूँ या फिर मुझे टाइम नहीं मिलता, मैं job कर रहा हूँ, है ना, या जो है मुझे ये सारी चीजें प्रोवाइड करवा दीजिएगा, स्टडी मटेरियल वगैरह, या सोल्ड असाइनमेंट कैसे तैयार करते हैं, कहाँ से करना है, ये सब चीजें। तो यहाँ पर आपको जो है ये सुविधा दी जा रही है इस नंबरों पे जाके व्हाट्सअप कर देना। ऑलरेडी कई विद्यार्थियों ने जो है यहाँ पर जो है फॉर्म भरवा लिया है यहाँ से, और कई बच्चे खुद जो है ये फॉर्म भर रहे हैं, लेकिन वो गलतियाँ कर रहे हैं, उनको पता नहीं है। इन चीज़ों का ध्यान रखो, अगर आप भर रहे हो तो वीडियो देखो आराम से, आप जो है गलतियाँ मत करो इन चीज़ों के लिए। और जिन बच्चों ने खुद फॉर्म भर लिया, कोई दिक्कत नहीं है तो आपकी फॉर्म की फ़ीस जो है वो कम हो जाएगी, जो भी आपकी फॉर्म की फ़ीस लगी है। बाकी जो शुल्क है, आप यहाँ पर दे सकते हो। आगे की आपकी जो है स्टडी मटेरियल वगैरह, सोल्ड असाइनमेंट वगैरह, या फिर आगे जो भी आप गाइड आपको चाहिए कि भाई जो है कब इसका जो है असाइनमेंट जमा होंगे, कब प्रोजेक्ट जमा होगा, कहाँ स्कूल मिलेगी, कैसे क्या करना है, तमाम प्रकार की चीज़ें आपको इस नंबरों पर जो है उपलब्ध हो जाएगी। ये मौका है आपके लिए आखिरी चौदह अगस्त है, उसके बाद में जो है आप डिप्लोमा नहीं कर पाओगे इग्नू से दोस्तों। बाकी आप जो है किसी ने अगर कहीं अन्य बोर्ड से या कहीं से भी कर रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अभी तक जो नोटिफिकेशन नहीं है, जब नोटिफिकेशन आएगा उसमें मेंशन रहा, रहेगा कि भाई जो है आपका जो है ये डिप्लोमा कौन सा इसमें जो है वैलिड रहेगा या नहीं रहेगा। तो आप जो है कर लिया है, कोई बात नहीं है आपको। अब कई बच्चे कह रहे हैं सर मुझे NTT करना है, ठीक है ना। NTT की मैं अगर बात बताना चाहूँ दोस्तों, NTT का होता है टू टू ईयर का, यानी दो साल का होता है और ये एक साल का होता है ईसीसी का, ठीक है ना। NTT दो साल का होता है और ये एक साल का होता है। ईसीसी का ईसीसी की भर्ती में काम आता है, NTT का NTT की भर्ती में काम आता है। ये चीज आप ध्यान रखना, दोनों आप साथ भी कर सकते हो। लेकिन राजस्थान में 2010 के बाद जो है ये डिप्लोमा बंद हो चुका है। 2018 में भर्ती आई थी, उसमें भी कई विद्यार्थियों के पास में नहीं था, तो वो यहाँ पर जो है भर्ती पेंडिंग है अभी भी। तो अब दोस्तों आप जो है कहीं मान्यता प्राप्त बोर्ड से या कोई भी बोर्ड अगर करवा रहा है तो वहां से आप कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना आपको कि भाई वैलिड होना चाहिए, ठीक है ना। और ये दो साल का होता है, दोनों साथ भी कर सकते हो, लेकिन जो है ये इग्नू से होता है, एनआईओ से होता है, इसमें NTT नहीं हो रहा है अभी, ये चीज ध्यान रखना। इग्नू के अंदर और एनआईओएस के अंदर ये ओडीएल यही होता है, इसके अंदर जो आपका डिप्लोमा होता है डीसी के नाम से, ये आपका हर जगह काम आता है, ऐसी बात नहीं। आप अगर केवीएस के अंदर भी जो है केंद्रीय विद्यालय के अंदर आप पढ़ाना चाहते हो, पढ़ा सकते हो। हो सकता है इन फ्यूचर जो है आपका और इसका परिलाभ मिल जाए आपको कि भाई जो है कहीं ना कहीं जो है इसके अंक भी आपको मिल सकते हैं। जैसे आरआईसीआईटी के कई जगह कई भर्तियों में दो अंक देते हैं, कई एक अंक देता है, कई उसको पात्रता में मान रखा है कि भाई ये डिप्लोमा होगा तभी वो जो है यहाँ पर फॉर्म भर सकता है। तो इन चीजों का आपको ध्यान रखना है। और बाकी ये आखिरी मौका है, क्योंकि दो तीन वीडियो मैंने पहले भी आपको दिए हैं, काफी बच्चों को हेल्प मिली है उससे। कोई गलतियां हो गई है फॉर्म भरने में, कोई बात नहीं है, सुधारने का जो है इसमें ऑप्शन आ सकता है, तो उसमें आप जो है करेक्शन आप कर लेना। बाकी अगर आपको कोई छोटी मोटी गलती हो गई तो ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है दोस्तों जो है ये आपका डिप्लोमा आएगा, उसमें कोई ज़्यादा यहाँ पर वो नहीं रहेगा कि भाई ये है ये वो, एक डिप्लोमा की तरह आपका जो है काम करेगा। बाकी इसमें डॉक्यूमेंट की अगर मैं बात करता हूँ तो आपके पास में आधार कार्ड, ये एड्रेस प्रूफ के लिए होना चाहिए, या कोई भी एड्रेस हो सकता है, कहीं से भी बैठे बैठे आप कर सकते हो। कई स्टूडेंट है जो गुजरात है, कई कह रहे हैं सर मैं महाराष्ट्र हूँ, वहां से भी आप कर सकते हो, वहीं आपका स्टडी सेंटर आ जाएगा, वहीं आपका एग्जाम सेंटर आ जाएगा। कोई जरूरत नहीं है आपको राजस्थान आने की। अगर आप राजस्थान आके भी करना चाहते हो तो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इग्नू जो है पूरे इंडिया के अंदर जो है आप कहीं से भी कर सकते हो, कोई जरूरी नहीं है सबको सेम डिग्री सेम प्रोसेस वही मिलता है, ठीक है ना। लैंग्वेज अलग हो सकती है, हिंदी इंग्लिश तमिल, इन इस लैंग्वेज के अंदर जो आप इनको कर सकते हो, ठीक है।
अब यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, आधार कार्ड हो गया, आपकी टेंथ की मार्कशीट हो गई, ट्वेल्थ की मार्कशीट हो गई, ठीक है ना, ये चीजें आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा पासपोर्ट साइज फोटो आपकी भेजना है, ठीक है। इसके अलावा आपकी ईमेल आईडी हो गई, ठीक है ना, और सिग्नेचर हो गए, और जाति प्रमाण पत्र अगर कास्ट से बिलोंग करते हो तो जाति प्रमाण पत्र भी आपके पास अगर पुराना है तो पुराना, या नया है तो नया, ये चल जाएगा। अगर नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, जनरल से भी आप फॉर्म भर सकते हो इसके अंदर। ये सारे डॉक्यूमेंट आप इस पे भेज सकते हो और एडमिशन आप ले सकते हो, या खुद अगर करना चाहो तो वो चीजें मैंने आपको बता दिया, आप ई मित्र पे जाके खुद भी भरवा सकते हो फॉर्म, लेकिन आपको उन चीजों का ध्यान रखना है। बाकी आपके पास अगर समय नहीं है, आप करना चाहते हो, हमारी हेल्प लेके इस डिप्लोमा को करना चाहते हो ताकि समय समय पे आपका कोई भी स्टेप छूटे नहीं, आपको कोई समस्या नहीं आए, तो आप इस नंबरों पर जाके तुरंत मैसेज कर देना कि सर हमारे को डिप्लोमा करना है, जो भी आपका शुल्क है हम आपको देंगे, ये डॉक्यूमेंट आप भेज देना, ठीक है। इसके अलावा इसका एग्जाम लगेगा जून में, मैंने बता दिया सेकंड वीक के अंदर। उससे पहले ये सारी प्रोसेस आपकी चलती रहेगी, हम आपको क्लासें भी देंगे इसकी पढ़ने के लिए, ठीक है ना। आपको नोट्स वगैरह भी उपलब्ध करवाएंगे, पिछले सालों के पेपर भी आपको दिखाएंगे कैसे कैसे पेपर होते हैं और कितने कितने शब्दों में लिखना है, कैसे क्या करना है, सारी चीजें आपको आराम से बताएंगे, ठीक है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसके अलावा ये आखिरी मौका आपको मिला है, इग्नू में और भी कई प्रकार के कोर्स होते हैं, यहाँ पर बीए वगैरह कुछ भी आप यहाँ पर कर सकते हो, कंप्यूटर कोर्स वगैरह आप लाइब्रेरियन का, वो सब कोर्स इग्नू से आप कर सकते हो। अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप यहाँ पर इस नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हो। योगा वगैरह की आपको पता है अभी वैकेंसी आई थी तो उसमें योगा ने, योगा के जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा था उनका सिलेक्शन हो चुका है। अब लाइब्रेरियन की वैकेंसी आने वाली राजस्थान में। तो कई बच्चों के पास में अवेयरनेस नहीं है, जानकारी नहीं है, इसकी वजह से वो पिछड़ जाते हैं। आपको पता है अदर स्टेट के बच्चे जो है बहुत आगे रहते हैं इन चीजों के अंदर। और जब अपन राजस्थान में क्या करते हैं, मोस्टली ज्यादा जो स्टूडेंट है मेरे पास में राजस्थान से जुड़े हुए हैं, तो वो क्या करते हैं स्टूडेंट, वो जब भर्ती आती है तभी उसी समय वो कहते हैं ना कि जब प्यास लगे तब कुआं खोदते हैं। तो ऐसी स्थिति नहीं होनी चाहिए। आपको समय से पहले इन चीजें, कोई ज्यादा इसमें लाखों रुपए खर्चा नहीं लगता, आपको पता है। तो इन कम पैसों के अंदर आप करके अगर अपन रख लेते हैं तो कहीं ना कहीं काम आपके आ जाता है और फिर वो आपको पता है मौके पर चौका लग जाता है उस समय, ठीक है ना। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अभी जैसे मैंने आपको बताया कि जो अभी आंगनबाड़ी के अंदर भर्ती आई थी अभी, ठीक है ना, आंगनबाड़ी में जो भी भर्ती आई थी पूरे जिलों के अंदर नोटिफिकेशन सहायिका का है ना, इसके अलावा वहां पर कार्यकर्ता का ये नोटिफिकेशन आया था आंगनबाड़ी का जो संविदा बेस पे, उसमें भी NTT के डिप्लोमा को बीएड और डीएलएड यानी बीएसटीसी के बराबर मान्यता दी जा रही थी और उसके भी नंबर मिल रहे थे। कोई मैसेज आया मेरे पास में सर NTT का डिप्लोमा, लेकिन अब आप कई स्टूडेंट के पास में था ही नहीं, तो अब उनको कैसे नंबर मिलेंगे, जिनके पास था उन्होंने लगा दिया वहां पर। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है। बाकी ये नंबर बता दिए हैं चौरानवे छह सौ अट्ठासी चार सौ सैंतीस, मैसेज करके कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आगे पूरी आपको गाइड की जाएगी किस तरीके से क्या करना है, आराम से घर बैठे बैठे, कोई आपको ज्यादा परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। कई बच्चे जिन्होंने खुद यहाँ पर कर रहे हैं तो वो भी भाई अगर आप जो है सर्विस लेना चाहते हो, यहाँ पर आप जानकारी आपको चाहिए समय समय पे नोट्स वगैरह पढ़ाई के लिए, क्या कैसे आपको असाइनमेंट वगैरह सोल्ड असाइनमेंट कैसे बनाना है, क्या करना है, कैसे प्रोजेक्ट, तो सारी चीजें मिल जाएगी भाई। जिन्होंने कर दिया कोई दिक्कत नहीं है। और जो डायरेक्ट पूरा फॉर्म यहाँ से फिल करवाना चाह रहे हैं कि सर नहीं हम डॉक्यूमेंट भेज देंगे, आप हमारा फॉर्म फिल करके हमारे को आप बता दीजिए, तो भी यहाँ पर जो है मैसेज कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। सारी चीजें मैंने बता दी है। NTT कोर्स अलग होता है, ये डीसी कोर्स होता है, ये ईसीसी के बराबर ही होता है। आप ईसीसी करो या डीसी करो, महिला और पुरुष दोनों कर सकते हैं। कहीं नहीं लिखा हुआ है कि केवल महिला ही कर सकती है इसको। हाँ, हो सकता है किसी स्टेट के अंदर महिलाओं की ज्यादा वैकेंसी है भाई, वहां पर हो सकता है कहीं पुरुष की भी आ जाए, तो फिर तो इसीलिए दोस्तों आप जो है स्वतंत्र हो अपने हिसाब से। मैंने जानकारी दे दी है, अब आप अपने विवेक से काम कर सकते हो। आप अगर कहीं से और जगह से भी कर रहे हो तो आपकी मर्जी है, आप यहाँ से कर रहे हो तो भी आपकी मर्जी है। मैंने सारी चीजें आपको खुल के बता दी है, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है, आराम से आप कीजिएगा। कई लोग कह रहे हैं सर परसेंटेज कितने चाहिए ट्वेल्थ के अंदर। देखो भाई, परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया नहीं, केवल पास। अगर बाई ग्रेस भी आप पास हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मान्यता प्राप्त बोर्ड से आप एनआईओ से कहीं से भी आप पास हो, ओपन से, तो भी आप भर सकते हो। और ज्यादा डिग्री वाले हैं उसी कोई बारहवीं पास के समान ही वही इसमें प्रोसेस रहती है, नहीं कि किसी ने बी ए बी एड कर रखा है, बी एस सी वगैरह, तो उनके लिए अलग प्रोसेस है, नहीं, सभी के लिए सेम ही है। पेन पेपर से एग्जाम होगा, आपको एग्जाम देने ही जाना पड़ेगा, कॉलेज वॉलेज कुछ नहीं जाना है इसके अंदर, आपको घर बैठे ये काम कर सकते हो। तभी तो इसका नाम ओडीएल रखा गया है कि भाई कोई job कर रहा है तो भी इसको कर सकता है, अगर उसके पास टाइम होता तो फिर रेगुलर मोड से कर लेते। तो इसीलिए दोस्तों इग्नू और भी कई प्रकार के कोर्स करवाती है, वो सारी चीजें मैंने बता दी है। अब अगर जानकारी अच्छी लगी है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब देख लो कि आपने सब्सक्राइब कर रखा है या नहीं, और लाइक भी कर लीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि और भी विद्यार्थियों का भला हो सके यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, जल्दी और स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें आपको बताने वाला हूँ। इसमें एग्जाम फॉर्म भरने के बाद आपको ये भी ध्यान रखना है कि भाई आपका कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ है, उसके बाद आई कार्ड Download करना है, उसके बाद अपने असाइनमेंट की प्रोसेस, फिर ये सारी प्रक्रिया आपकी आगे होती रहेगी। तो बिल्कुल भी जो अपने हिसाब से खुद कर रहे हैं वो इन चीज़ों को मिस आपको नहीं करना है, क्योंकि अगर गलती करोगे तो दिक्कत आपको आ सकती है। ठीक है, बाकी जो अभी रह गए हैं वो जल्दी से मैसेज करके जो यहाँ से फॉर्म भरवा सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। सारी चीजें जो आपको मैंने बता दी है, और अब संभवतः कोई डाउट आपका नहीं रहा होगा। और हमारे पास हजारों विद्यार्थियों के कमेंट आए हैं, मैसेज आए हैं, तब जाके मैं वीडियो लेकर आया हूँ, क्योंकि आपको पता है कहीं भी जगह जाते हो अधूरी जानकारी आपको मिलती है। ठीक है ना, और कहीं NTT आप कर रहे हो किसी बोर्ड से, अन्य बोर्ड से, तो भी कर सकते हो। इग्नू से अगर आप ये आप कर रहे हो डीसी तो भी कर सकते हो, दोनों साथ साथ भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है आपकी, आप करना चाहो तो। ठीक है ना, लेकिन NTT 2010 के बाद में राजस्थान में बंद हो गया, जो मान्यता प्राप्त बोर्ड है वही यहाँ पर करवा रहे हैं। और आप डीपीएससी जो दिल्ली से होता है उसमें सौ सीटें हैं, उसकी फीस ज्यादा है, वो भी आप अगर करना चाहो भाई आपकी मर्जी है तो कर सकते हो। बाकी मैंने आपको प्रोसेस है वो सारी बता दी है, अब आपका डाउट नहीं रहना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखना चौदह अगस्त लास्ट डेट है, इसके बाद नहीं बढ़ेगी, मैं फिर बता रहा हूँ 99% चांस है कि नहीं बढ़ेगी, और हो सकता है एक परसेंट चांस है बढ़ भी जाए, लेकिन आपको इंतजार नहीं करना है। ठीक है, थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।